बचपन में माता पिता अपने बच्चों को ये ज़रूर सिखाते हैं कि हमें किसी भी बुज़ुर्ग की हमेशा इज़्ज़त करनी चाहिए और उन्हें मान देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने हमसे ज़्यादा दुनिया देखी होती है। ये कहानी चालाक बुज़ुर्ग भी उसी के बारे में है। एक दिन एक ट्रेन में बुज़ुर्ग आदमी यात्रा कर रहा था। ट्रेन के उसी डिब्बे में पाँच छह नौजवान लड़के भी बैठे थे। तभी उस नौजवान लड़कों के मन में कुछ शरारत करने का आइडिया आता है। यह आइडिया यह भी था कि उन लोगों को ट्रेन की चैन खींचनी थी। फिर उन लड़कों के दिमाग में ख्याल आता है, अगर ट्रेन की चैन खींचेंगे तो हमें फाइन भरना पड़ेगा। उनमें से एक लड़का बोलता है कि कोई बात नहीं, हम फाइन भर देंगे। सभी लोग सौ सौ, एक सौ पचास, एक सौ पचास रुपए इकट्ठा कर लो, जितना भी फाइन लगेगा हम भर देंगे। सभी ने पैसे इकट्ठे कर लिए, पूरे मिलाकर नौ सौ रुपए इकट्ठा हुए। ट्रेन में सफ़र कर रहा वो बुज़ुर्ग ये सब देख रहा था। फिर उन लड़कों के मन में आता है कि क्यों ना हम कुछ ऐसा करें कि हम चैन की ट्रेन खींच लें और हमें फाइन भी ना भरना पड़ेगा। उसमें से एक लड़का बोलता है, हाँ, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है जिससे हम चैन भी खींच लेंगे और फाइन भी ना भरना पड़ेगा। बाकी के सभी लोग उसे बड़ी आतुरता के साथ पूछने लगे, जल्दी बताओ ऐसा कौन सा आइडिया है तुम्हारे पास? उस लड़के ने कहा, क्यों नहीं हम ट्रेन की चैन खींच के उसका आरोप उस बूढ़े पे लगा दें। ऐसा करने से हमारे पैसे भी बच जाएँगे और चैन खींचने का मज़ा भी आएगा। वो बुज़ुर्ग आदमी ये सब सुन रहा था। उसने इस लड़के, लड़कों से ये भी कहा कि मुझे क्यों परेशान कर रहे हो? लेकिन ये सभी लड़के बोल रहे थे कि नहीं, हम तो परेशान करेंगे। इतने में एक लड़के ने चैन खींच दी। वो बुज़ुर्ग आदमी सोच रहा था कि अब तो कुछ हो ही नहीं सकता है। वो चुपचाप बैठ गया। कुछ देर में ट्रेन के अधिकारी आए और उन्होंने पूछा कि ये ट्रेन की चैन किसने खींची? उन सभी लड़कों ने कहा कि इस बूढ़े आदमी ने चैन खींची। तभी वह अधिकारी ने उस बुज़ुर्ग बुज़ुर्ग से पूछा कि आपने ट्रेन की चैन क्यों खींची? तभी उस बुज़ुर्ग ने आदमी से कहा कि इन लड़कों ने मेरे नौ सौ रुपए छीन कर अपनी जेब में रख लिए हैं तो मैंने परेशान होकर ट्रेन की चैन खींची है। उस अधिकारी ने तुरंत लड़कों की जेब चेक की और उन्हें दो सौ रुपए मिले, जो कि इन लड़कों ने इकट्ठे किए थे। उन्होंने वो नौ सौ रुपए इस बुज़ुर्ग को दे दिए और उन सभी को आगे की कार्रवाई करने के लिए पुलिस स्टेशन में बुलाया। तब सभी लड़के अपने किए पे पछता रहे थे, लेकिन अब बचने का कोई फ़ायदा नहीं था। मोरल, हमें किसी बुज़ुर्ग आदमी से कुछ न कुछ सीखना चाहिए, न कि उन्हें परेशान करने के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि हम जो काम आज कर रहे हैं, वो ये काम कई साल पहले ही कर के बैठे हैं, इसलिए हमें उनका आदर करना चाहिए।